दोस्तों, अभी तक अगर हमको खाना मंगवाना होता था तो दिमाग में सबसे पहले दो नाम आते थे, जोमेटो और स्विगी। पर दोस्तों, अब एक नया खिलाड़ी मार्केट में एंटर हो चुका है, ONDC। अब क्या है ये ONDC और क्या ONDC Zomato और स्विगी को ख़त्म कर देगा, ये सब बताऊंगा इस वीडियो में। सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और लाइक कीजिए इस वीडियो को। तो दोस्तों, आखिरकार ये ONDC है क्या? ONDC का फुल फॉर्म है open network for digital commerce. Government ने कुछ प्राइवेट IT companies के साथ मिलकर ये प्लेटफॉर्म बनाया है। इससे दोस्तों मिडल मैन को हटा दिया जाएगा, सेलर और बायर डायरेक्ट एक दूसरे को खरीद और बेच पाएंगे। ये दोस्तों एक ओपन प्लेटफॉर्म है, इसमें ना ही कोई कमीशन होता है, अगर कमीशन होता भी है तो बहुत कम कमीशन होता है। ये दोस्तों एक ओपन प्लेटफॉर्म है, कोई भी इसमें रजिस्टर कर सकता है, कोई भी बेच सकता है और कोई भी खरीद सकता है। इसमें कमीशन ना मात्र के बराबर होता है। जहाँ पे जोमैटो और स्विगी 30-30, 35-35% कमीशन लेते हैं, वहाँ पर ही ONDC के आने से कमीशन बहुत ही नामात्र के बराबर रह जाएगा। 2021 में इसको गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किया गया था। इसकी बीटा टेस्टिंग चल रही थी, बैंगलोर के 16 पिन कोड से इसकी टेस्टिंग शुरू हुई थी। सितंबर 2022 में दूसरे शहरों में भी इसको लॉन्च कर दिया गया, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता आदि बड़े-बड़े शहरों में इसको लॉन्च कर दिया गया। आपने दोस्तों UPI का नाम तो सुना ही होगा। UPI ने जैसे पेमेंट मेथड में एक रेवोल्यूशन ला दिया है, वैसे ही ONDC, ये जो ग्रॉसरी और फूड ऑर्डरिंग सिस्टम है, इसमें पूरा रेवोल्यूशन लेके आने की तैयारी है। UPI जैसे हर एक बैंक ऐप और हर एक थर्ड पार्टी ऐप्स यूज़ करने को मजबूर हो गए थे, पेटीएम, फ़ोनपे, जी पे या फिर कोई भी बैंक हो गया, उनको UPI अपने ऐप में रखना ही रखना था, क्योंकि इतना बड़ा, इतना फेमस हो चुका था UPI. आजकल हर कोई UPI करता है। वैसे ही अब ONDC भी आ गया है। ONDC को भी हर एक प्लेटफॉर्म को इंटीग्रेट करना होगा, हर एक प्लेटफॉर्म को अपने ऐप में ONDC को डालना होगा, क्योंकि ये भी उतना ही बड़ा होने जा रहा है। अब दोस्तों बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि ONDC से अगर आप शॉपिंग करते हैं या फूड ऑर्डर करते हैं तो वो सस्ता क्यों पड़ता है। इसका मेन रीज़न यही है कि जोमैटो और स्विगी 25 से 30% कमीशन चार्ज करते हैं, वहीं ONDC 2 से 4% ही कमीशन लेता है, वो भी बिल्कुल नामात्र के बराबर है। और इसमें किसी मीडिएटर, जोमैटो स्विगी जैसे किसी मीडिएटर की ज़रूरत नहीं पड़ती, किसी मिडलमैन की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपका रेस्टोरेंट है या आउटलेट है तो आप डायरेक्टली ONDC में रजिस्टर्ड कर सकते हैं और वहाँ से डायरेक्ट आपका कस्टमर जो है आपके रेस्टोरेंट से ऑर्डर कर सकता है। तो बीच में कोई भी मिडलमैन नहीं रहेगा, कोई झंझट ही नहीं, उनके जो भी आपके नियम है वो मानने की ज़रूरत नहीं, आप अपने नियम से बिल्कुल अपने कस्टमर को सर्व कर सकते हो। इसके अलावा अभी ONDC बहुत सारे ऑफर्स भी लॉन्च कर रहा है, बहुत सारे कूपन कोड्स भी चल रहा है और सबसे बड़ी बात है इस समय अभी डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। अगर आप कुछ ऑर्डर करते हो तो डिलीवरी का कोई भी पैसा नहीं लगेगा। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों का सवाल होगा कि आखिरकार ये ONDC को हम इस्तेमाल कैसे करें। तो UPI की तरह ही इसका कोई ऐसा ऐप नहीं है जो आपको प्ले स्टोर वगैरह में मिल जाएगा, कोई ऐसा स्पेशल ऐप नहीं बनाया गया है इसके लिए। ये दूसरे ऐप्स में इंटीग्रेटेड होता है, जैसे कि आपको पेटीएम, फ़ोनपे पे UPI का ऑप्शन मिल जाएगा, वैसे ही पेटीएम में आपको ONDC का ऑप्शन भी मिल जाएगा। पेटीएम के सर्च में अगर आप क्लिक करेंगे, सर्च का जो आइकन है उसमें क्लिक करेंगे और क्लिक करके आप ONDC लिखोगे तो ONDC का जो भी मेन्यू है, जो भी फूड है, रेस्टोरेंट्स है, वो सारा आ जाएगा, आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हो। पेटीएम के अलावा धीरे-धीरे और भी ऐप्स में ONDC लॉन्च हो रहा है और भी ऐप्स ONDC को इंटीग्रेट कर रहे हैं अपने ऐप्स में। इस समय ONDC में उनतीस हज़ार से ज़्यादा आउटलेट रजिस्टर्ड है और 36 लाख से ज़्यादा प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। अब दोस्तों इसमें इतना सारा पॉजिटिव है तो नेगेटिव भी कुछ ना कुछ होगा। तो हाँ दोस्तों ज़रूर नेगेटिव है। नेगेटिव ये है कि जब आप ऑर्डर करते हो तो जो डिलीवरी है वो रेस्टोरेंट वाले ही कराते हैं। ज़ोमैटो स्विगी में ज़ोमैटो और स्विगी के बंदे होते थे, वो रेस्टोरेंट से पिकअप करते थे और आपके घर तक पहुंचा के जाते थे। पर इसमें कोई ONDC का अपना कोई डिलीवरी बॉय नहीं होगा, रेस्टोरेंट को ही डिलीवरी बॉय अरेंज करके आप तक खाना भेजना होगा। तो इसके लिए क्या होता है कि जो डिलीवरी टाइम है वो थोड़ा ज़्यादा आपको लग सकता है। ज़ोमैटो स्विगी में जहाँ पे 20 से 30 मिनट में आप तक खाना आ जाता है, वहीं पे ONDC में हो सकता है एक घंटा भी लग जाए, क्योंकि रेस्टोरेंट वाले अपने तौर पे अपने हिसाब से डिलीवरी बॉय से खाना भिजवाते हैं। इसके अलावा जैसे ज़ोमैटो और स्विगी में आप ट्रैक कर सकते हो कि हम इतने टाइम पे हमारा डिलीवरी बॉय आ रहा है, यहाँ पहुँचा, इस गली से मुड़ रहा है, यहाँ पे आया। तो ONDC में ऐसे ट्रैक करने का कोई सिस्टम नहीं है। शायद आगे जाके हो जाए, क्योंकि अभी ये एक्सपेरिमेंट लेवल पे है, एक्सपेरिमेंट फेज़ में है, तो हो सकता है आगे जाके हो जाए। अभी फ़िलहाल तो ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर आपको भी ट्राई करना है ONDC, एक बार ऑर्डर कीजिए पेटीएम में जाके। बहुत ही अगर आप खोलोगे एक बार ONDC तो आपको सही में लगेगा इतना सस्ता है। ज़ोमैटो स्विगी में जो मोमोज़ आपको डेढ़ सौ रुपये के मिलते हैं, यहाँ पे साठ सत्तर रुपये के वही मोमोज़ आपको मिल जाएंगे। वो सेम ब्रांड के, सेम कंपनी के, मैकडोनल्ड्स बोलो, वाव मोमोज़ बोलो, के एफ सी, एफ सी सब मिल जाएगा आपको। और ज़ोमैटो स्विगी से सस्ता मिलेगा आपको ONDC में। डिलीवरी भी अभी फ्री चल रहा है, तो जल्दी से ऑर्डर करो और मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।